नमस्कार। महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी बीकानेर ने वर्ष 2023-24 से बीए फर्स्ट ईयर में रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए सेमेस्टर सिस्टम लागू कर दिया गया है। तो जिन विद्यार्थियों के सोशियोलॉजी सब्जेक्ट है उनके लिए सेमेस्टर फर्स्ट और सेकंड का जो सिलेबस है वो इस प्रकार रहेगा। जो भी स्टूडेंट्स हैं जिनके सोशियोलॉजी है उनके लिए सेमेस्टर फर्स्ट में एक ही पेपर रखा गया है और इसी प्रकार सेमेस्टर सेकंड में एक ही पेपर रखा गया है। और जो अदर सब्जेक्ट्स हैं उनका सिलेबस भी वो ध्यान से देख लेवें, उनमें हो सकता है दो पेपर हों, एक पेपर हो, क्योंकि अन्य जो विषय हैं उनमें अधिकांश विषयों में एक सेमेस्टर में एक विषय के दो पेपर रखे गए हैं, लेकिन जो सोशियोलॉजी के स्टूडेंट हैं उनके एक ही पेपर रखा गया है जो कि छः क्रेडिट का होगा। उनका जो कोर्स कोड है उसमें लेटर्स हैं वो सोशियोलॉजी सब्जेक्ट को दर्शाते हैं और ये आपका लेवल दर्शाता है। उसके बाद डिसिप्लिन कोर कोर्स है और थियरी का पेपर है, सेमेस्टर फर्स्ट है। तो इस प्रकार से ये कोर्स कोड दिया हुआ है। टाइप, इस कोर्स का टाइप होगा वो है डिसिप्लिन कोर कोर्स। इसका टाइटल होगा, जो पेपर का नाम होगा वो होगा प्रिंसिपल्स ऑफ सोशियोलॉजी, समाजशास्त्र के सिद्धांत। समाजशास्त्र में सेमेस्टर फर्स्ट में छः क्रेडिट का एक पेपर रखा गया है, जिसमें से थियरी के पाँच और ट्यूटोरियल का एक। जो लेक्चर डिलीवरी का मोड होगा वो ये होगा थियरी के पाँच और ट्यूटोरियल के एक। इसके लिए आपको यूजी प्रोग्राम में रजिस्टर्ड होना चाहिए और सीनियर सेकेंडरी लेवल आपका उत्तीर्ण होना चाहिए। ये आपकी पात्रता है इसमें रजिस्टर होने के लिए। इस कोर्स से सोशियोलॉजी के बेसिक कॉन्सेप्ट्स को विद्यार्थी जान पाएंगे और इसको सेमेस्टर फर्स्ट के सोशियोलॉजी के सिलेबस को पढ़ने के बाद आप सोशियोलॉजी के ओरिजिन और हिस्ट्री को जान पाएंगे, आप सोशियोलॉजी के मूलभूत सिद्धांतों को समझ पाएंगे और जो समाजशास्त्रीय आधारभूत संकल्पनाएं हैं उनकी भी आप परिभाषाओं की व्याख्या कर पाएंगे। तो ये सेमेस्टर फर्स्ट है जो रेगुलर स्टूडेंट के लिए 2023-24 के सेशन से लागू होगा। तीन घंटे का आपका पेपर होगा, केवल आपका वन पेपर है। इसमें पासिंग मार्क्स रखे गए हैं 43, 120 मार्क्स का पेपर होगा और इंटरनल होगा आपके 30 मार्क्स का। तो टोटल मार्क्स आपके हो गए 150, जिसमें से इंटरनल में पासिंग मार्क्स होंगे आपके 11 और जो एक्सटर्नल होगी एंड ऑफ सेमेस्टर एग्जामिनेशन होगी उसमें आपके पासिंग मार्क्स होंगे 43। तो 43 और 11 मिलाकर मिनिमम जो पास मार्क्स हो गए वो 54। ध्यान रखें, मैं दोबारा बता देता हूँ, सोशियोलॉजी में एक सेमेस्टर में एक ही पेपर होगा, अब तक की जो गाइडलाइन यूनिवर्सिटी की प्राप्त हुई है उसके अनुसार।
इसमें हम देख लेते हैं पेपर फर्स्ट में प्रिंसिपल्स ऑफ सोशियोलॉजी में unit first, second, third, fourth, fifth को किस प्रकार से बांटा गया है और कौन-कौन सा पार्ट कौन-कौन सी संबंधित यूनिट में पढ़ना पड़ेगा। इसमें आपके यूनिट फर्स्ट में समाजशास्त्र का अर्थ, प्रकृति और विषय क्षेत्र, फिर समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य जिसमें समाजशास्त्र और अन्य सामाजिक विज्ञानों का अध्ययन, समाजशास्त्रीय अध्ययन में वैज्ञानिक और मानवीय अभिमुखन, ये आपके इकाई एक में सम्मिलित किया गया है। इकाई दो में आपके बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं जैसे समु-, समुदाय, समाज, संस्था, समिति, समूह क्या होता है, सामाजिक संरचना किस प्रकार की होती है, संस्कृति, परिस्थिति, भूमिका। इकाई तीन में व्यक्ति और समाज, उनके संबंधों का अध्ययन, समाज तथा समाजीकरण का अर्थ, सोपान, अभिकरण एवं सिद्धांत, व्यक्ति और समाज के मध्य किस प्रकार की रिलेशनशिप है उसके बारे में, सामाजिक नियंत्रण, सामाजिक स्तरीकरण और गतिशीलता। इकाई चार में सामाजिक परिवर्तन, उसका अर्थ एवं प्रकार, उसका विकास कैसे हुआ है, क्रांति, प्रगति एवं विकास, सामाजिक परिवर्तन के कारक। ओगबर्न, सोरोकिन तथा कार्ल मार्क्स के सिद्धांतों को यूनिट चार में सम्मिलित किया गया है। यूनिट पाँच में समाजशास्त्र के उपयोग, जिसमें आपके व्यावहारिक समाजशास्त्र का परिचय, समाजशास्त्र और उससे जुड़ी हुई सामाजिक समस्याएं, समाजशास्त्र और सामाजिक परिवर्तन, समाजशास्त्र और सामाजिक नीति एवं क्रियाएं। ये आपके सजेस्टेड रीडिंग हैं कि आप इन बुक्स का अध्ययन करके आप अच्छे मार्क्स ला सकते हैं। इस मामले में आप अपने सोशियोलॉजी के टीचर से ही राय लेवें, वो आपको बेहतर बुक्स बता पाएंगे। सेमेस्टर सेकंड, जो सेमेस्टर सेकंड के स्टूडेंट होंगे, जो छः महीने के बाद जो सेमेस्टर सेकंड आपका आरंभ होगा, उसमें भी कोर्स कोड में ये विषय को दर्शाता है, ये लेवल को दर्शाता है और ये डिसिप्लिन कोर कोर्स को दर्शाता है कि ये सोशियोलॉजी के स्टूडेंट ही पढ़ेंगे थियरी, और ये सेमेस्टर सेकंड का पेपर होगा। इसका जो टाइप होगा वो है डिसिप्लिन कोर कोर्स। टाइटल जो इसका होगा, इस पेपर का नाम होगा, वो होगा सोशल एंथ्रोपोलॉजी। इसका लेवल होगा वो 4.5 है, गलती से यहाँ मिसप्रिंट हो गया है, 5.5। आपके सेमेस्टर फर्स्ट और सेमेस्टर सेकंड में लेवल 4.5 रहेगा, semester third and semester fourth में लेवल 5 रहेगा और सेमेस्टर फिफ्थ और सेमेस्टर सिक्स्थ में आपका लेवल 5.5 रहेगा। ये भी सेमेस्टर में, सेमेस्टर सेकंड में भी, सेमेस्टर सेकंड में भी आपका एक ही पेपर होगा जो 6 क्रेडिट का होगा। मेन डिफरेंस यहाँ अदर सब्जेक्ट से ये है कि अदर सब्जेक्ट में जहाँ तीन तीन क्रेडिट के दो पेपर होंगे फर्स्ट और सेकंड, वहीं सोशियोलॉजी में एक ही पेपर होगा एक सेमेस्टर में और वो 6 क्रेडिट का होगा। ये ध्यान रखने वाली बात है। इसमें आपका डिलीवरी सब टाइप होगा कोर्स का, 5 थियरी और 1 ट्यूटोरियल, और सेम आपके प्री रिक्विजिट्स एंड रिक्विजिट्स हैं, और आपका ऑब्जेक्टिव है वो भी सेम है जैसे सेमेस्टर फर्स्ट में है। जो कोर्स लर्निंग आउटकम है वो उस टाइटल पर निर्भर करता है कि आप ओरिजिन एंड हिस्ट्री जान पाओगे, आप सोशल एंथ्रोपोलॉजी के बेसिक प्रिंसिपल्स जान पाओगे और प्रिमिटिव सोसाइटी के वेरियस कल्चर्स हैं उनके बारे में पढ़ पाओगे। इसका सिलेबस देखने में बड़ा छोटा सा है सेमेस्टर सेकंड का। इसी में सेम परीक्षा पैटर्न रहेगा, समय 3 घंटे का, 120 अंक का एंड ऑफ सेमेस्टर एग्जामिनेशन होगा और इसमें न्यूनतम उत्तीर्णांक 43 होंगे और जो इंटरनल असेसमेंट होगा वो 30 अंक का होगा और उसमें न्यूनतम उत्तीर्णांक 11 होंगे और जो टोटल दोनों में मिलाकर जो न्यूनतम उत्तीर्णांक है वो 54 होंगे। इसकी इकाई फर्स्ट में सामाजिक मानवशास्त्र, उसका अर्थ, परिभाषा, प्रकृति और विषय क्षेत्र। इकाई जो दूसरी है उसमें सामाजिक संरचना, जिसमें विवाह, परिवार और नातेदारी है। यूनिट थर्ड जो है उसमें संस्कृति अवधारणा, संस्कृति संवर्धन के सिद्धांत, धर्म और जादू। और यूनिट फोर जो है उसमें आदिम राजनीतिक व्यवस्था, आदिम अर्थव्यवस्था है। और इकाई 5 में भारत में जो जनजातियां हैं, ट्राइबल कम्युनिटीज़ हैं, उनकी समस्याएं और राजस्थान की ट्राइबल कम्युनिटीज़ जैसे भील, मीणा, डामोर और गरासिया पर फोकस किया गया है। और ये आपके सजेस्टेड रीडिंग्स है। तो ये सेमेस्टर, अ, फर्स्ट और सेकंड में सोशियोलॉजी में एक एक पेपर होगा। एक पेपर आपका होगा सेमेस्टर फर्स्ट में और एक ही पेपर होगा आपका सेमेस्टर सेकंड में। सोशियोलॉजी में आपका एक सब्जेक्ट का पेपर होगा एक्सटर्नल, और जो सेमेस्टर सेकंड होगा उसमें भी अगले सिक्स मंथ्स में, सिक्स मंथ्स में एक पेपर होगा। जो एक पेपर होगा वो 150 मार्क्स का होगा और उसको 120 और 30 में डिवाइड करके रखा गया है। तो ये सोशियोलॉजी के स्टूडेंट विशेष रूप से ध्यान देवें, क्योंकि सोशियोलॉजी में महाराजा गंगा सिंह यूनिवर्सिटी में एक ही पेपर रखा गया है एक सेमेस्टर में। अदर सब्जेक्ट्स हैं उसमें आप सिलेबस को देख लेवें ध्यान से, क्योंकि अधिकांश सब्जेक्ट्स में एक सेमेस्टर में 2 पेपर होंगे।